Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा knitting पैटर्न। इस design को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। ladies cardigan में, लेडीज jacket में, लेडीज शर्ट में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में, shawl में, स्टॉल में डाल सकते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस design को बनाने के लिए जो स्टिच चाहिए होंगे वो सिक्स के मल्टीपल से होंगे, प्लस थ्री फंदे एक्स्ट्रा रखने होंगे और जो design है टोटल एट रो का design है।
And friends, if you want to learn this pattern in English language, then please subscribe my another English channel and link is in description box. Please go on and click on the channel and don't forget to like, share and subscribe my another channel for more videos. So let's start.
ये देखिए यहाँ पर मैंने ट्वेंटी वन फंदे लिए हैं, एटीन फंदे सिक्स के मल्टीपल्स लिए हैं, प्लस थ्री फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं, एक फंदा साइड में design को इक्वल करने के लिए और टू फंदे एज स्टिच के होंगे और बेस देने के लिए टू रो उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो चलिए बनाते हैं। ये इसकी फर्स्ट रो है और राइट साइड है। एज स्टिच स्लिप करेंगे। अब देखिए स्टार्टिंग में सबसे पहले आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, जाई डालेंगे। अब तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, S two K P. S two K P means आगे की साइड से दो फंदे निट वाइज स्लिप करेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब नेक्स्ट फंदा सीधा बनाएंगे। अब स्लिप किए हुए फंदे इस फंदे के ऊपर से ड्रॉप करेंगे। This is mean S two K P, जाई डालेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने जाई डाली, तीन फंदे सीधे बनाए, टू थ्री, फिर जाई डाली, तीन फंदों का एक फंदा बनाया और जाई डाली। ये हमारा सिक्स फंदों का पैटर्न है। ये देखिए one two three four five six. फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, जाई डालेंगे, एस टू के पी, आगे की साइड से दो फंदे स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे। स्लिप किया हुए दो फंदे आगे के फंदे के ऊपर से ड्रॉप करेंगे, फिर जाई डालेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, लास्ट में जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, वन टू, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे और एस टी सीधा बना लेंगे। फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। सेकंड रो है रॉन्ग साइड। इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे।
हर बार इसकी रॉन्ग साइड हम उल्टे उल्टे फंदों के साथ ही बनाएंगे। एस स्टिच भी उल्टा ही बना लेंगे। अब देखिए थर्ड रो है और राइट साइड है। एस स्टिच स्लिप करेंगे। अब एक फंदा सीधा बनाएंगे। रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तो देखिए जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, वन टू, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने जाई डाली, दो फंदों का एक फंदा बनाया, एक फंदा सीधा, दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली, एक फंदा सीधा। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, वन टू, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा। फिर से जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा और एस स्टिच भी सीधा ही बना लेंगे। थर्ड रो कंप्लीट हो गई है। फोर्थ रो है रॉन्ग साइड। फिर से इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। एस स्टिच उल्टा बना लेंगे। फिफ्थ रो है और राइट साइड है। अब देखिए एस स्टिच स्लिप करेंगे और स्टार्टिंग में दो फंदे सीधे बना लेंगे।
वन टू, फिर देखिए यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, जाई डालेंगे, S two K P, S two K P means आगे की साइड से दो फंदे स्लिप करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे, स्लिप किए हुए फंदे इसके ऊपर से ड्रॉप करेंगे, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने जाई डाली, तीन फंदों का एक फंदा बनाया, जाई डाली, तीन फंदे सीधे, टू थ्री। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, जाई डालेंगे, एस टू के पी, दो फंदे आगे की साइड से स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा और स्लिप किए हुए फंदे इसके ऊपर से ड्रॉप करेंगे, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, फिर से जाई डालेंगे, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, आगे की साइड से दो फंदे स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा और स्लिप किए हुए फंदे उसके ऊपर से ड्रॉप करेंगे, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, one two three. Fifth row complete हो गई है। सिक्स रो है रॉन्ग साइड। इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। एस स्टिच भी उल्टा ही बना लेंगे। Seven row right side, S stitch slip करेंगे और स्टार्टिंग में एक फंदा सीधा बुन लेंगे। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, वन टू, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदों का एक फंदा बनाया, जाई डाली, एक फंदा सीधा, जाई डाली, दो फंदों का एक फंदा बनाया, एक फंदा सीधा बनाया। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा। फिर से आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा और लास्ट में ऐसे सीधा बना लेंगे। सेवन रो कंप्लीट हो गई है। एट रो रॉन्ग साइड, इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए एट्थ रॉ कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। First row right side S stitch slip करेंगे और स्टार्टिंग में आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर जाई डालेंगे। अब रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, जाई डालेंगे, एस टू के पी, आगे की साइड से दो फंदे स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, स्लिप किए हुए फंदे इसके ऊपर से ड्रॉप करेंगे, जाई डालेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। फिर से इसे रिपीट करेंगे। तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, जाई डालेंगे, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा और इन फंदों को इसके ऊपर से ड्रॉप करेंगे, जाई डालेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, जाई डालेंगे, लास्ट में दो फंदे स्लिप करेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, ऐसे सीधा बना लेंगे। ये देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रॉ से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार-बार हम इसकी वन टू एट रॉ रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, ladies cardigan में, लेडीज jacket में, लेडीज शर्ट में, गर्ल्स टॉप में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friend for watching my video.